जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar Plants & Planters में आप लोगों का स्वागत है। आज जैसा आप लोग देख ही रहे हैं कि काफ़ी बारिश हो रही है, अभी भी झरमर झरमर चल ही रही है। और एक दो लोगों का मेरे पास मैसेज भी है, अपने सब्सक्राइबर हैं जो अपने परिवार के ही समझ लीजिए Akshar Plants & Planters के, उन्होंने पूछा कि सर अभी हम क्या करें क्या नहीं करें, थोड़ा सा मुझे हमको जानकारी दीजिए, क्योंकि लगातार दो तीन दिन से अभी बारिश हो रही है और हमको क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, अपन थोड़ा थोड़ा करके उस बारे में आज हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों एक छोटी सी मैं आपको जानकारी दे दूं कि जैसे हवा के अंदर ये बारिश का पानी अपने लिए बहुत फ़ायदेमंद क्यों है पौधों के लिए, उसका एक मैं आपको छोटा सा एक जानकारी दे देता हूं कि जैसे हवा है, हवा के अंदर जो है दोस्तों अठहत्तर परसेंट जो है नाइट्रोजन होता है, जो उसका टोटल जो वॉल्यूम है उसमें अठहत्तर परसेंट जो है नाइट्रोजन होता है। तो इसी वजह से क्या होता है, जब आसमान से बारिश की बूंदें चलती हैं तो एक तो इसके अंदर कोई हार्मफुल जो है इस तरीके के सॉल्ट्स नहीं होते हैं, और दूसरा क्या होता है कि जब हवा आती है ऊपर से, मतलब पानी जब बरसता है आसमान से, तो वो जब बूंद पहुंचती है ज़मीन के ऊपर तो उसमें इतनी नाइट्रोजन मिक्स हो जाती है कि प्लांट्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। एक तरीके से आरओ का पानी अपन जैसे देखते हैं उसी तरीके का पानी अपना हो जाता है, बिल्कुल प्योरीफाइड ये है। और दूसरा क्या है इसके अंदर कि नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। नॉर्मल जैसा जो अपना पानी होता है नल का होता है उसके अंदर बहुत हार्मफुल सॉल्ट्स होते हैं कई बार, तो उसकी वजह से प्लांट प्रॉपर ग्रोथ नहीं कर पाता। अभी ये बारिश का पानी इतना फ़ायदेमंद है, एकदम आप देखेंगे, आप लोगों को पता ही होगा, जैसे आप प्लांट्स ग्रो करते हैं तो एकदम पौधों में इतनी रौनक आ जाती है पौधों के अंदर कि एकदम फास्ट ग्रो करने लगते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन बहुत मिल जाता है, पत्तों में चमक आ जाती है और एकदम बिल्कुल नए अपने जो है प्लांट्स हो जाते हैं। अब दोस्तों अपन बात करें जैसे मौसम की वजह से अभी जो अपने को क्या नुकसान हो सकता है। सबसे पहले तो दोस्तों क्या है कि हवाएं काफ़ी तेज़ चली हैं। आप लोगों को पता है राजस्थान में, गुजरात में, महाराष्ट्र में काफ़ी तेज़ हवाएं चली, काफ़ी फिजिकल डैमेज होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। आप जब भी देखें प्लांट्स को थोड़ा सा अभी जैसे समय मिला है मेरे को भी, तो प्लांट्स के पास घूम घूम के अपने को एग्जामिन करना है प्लांट को कि उसके अंदर कोई फिजिकल डैमेज तो नहीं हो गया। कई बार क्या होता है जैसे पौधा गिर गया या पौधे की पत्तियां इतनी ज़्यादा यूँ हो गई, आपसरी में टकरा के पत्तियां टूट गई और आंधी क्योंकि काफ़ी तेज़ चली, काफ़ी तेज़ हवाएं चली, तो सबसे पहले अपने को फिजिकल डैमेज चेक करना है। जिस भी पौधे में फिजिकल डैमेज हो वहाँ के ऊपर उसके ऊपर एंटी फंगल लगा करके, जैसे कार्बनडाजिम मैनकोजेब जो कॉम्बिनेशन आती है वो लगा करके अपने को सबसे पहले क्या करना है उसको साइड में रख देना है पौधे को। दूसरा अपने को क्या करना है दोस्तों कि ऐसा गमला देखना है जिसके अंदर बारिश जैसे रुक गई समझ लीजिए अभी, और रुकने के बाद अपने को ये देखना है कि कोई गमले के अंदर पानी भरा हुआ तो नहीं है। ये बहुत देखने वाली बात है, क्योंकि अगर बारिश बंद हो गई, बारिश बंद होने के बाद भी जैसे अपन देखें कि कोई गमले के अंदर पानी भरा हुआ है, इसका मतलब आपका जो है ड्रेनेज मीडिया उसका प्रॉपर नहीं है और गमले के अंदर पानी रुक रहा है।
तो दूसरा पॉइंट अपना यही हो गया कि अपने को ये देखना है कि अपने पॉट्स के अंदर कोई ऐसा पॉट तो नहीं है जो वेल ड्रेन नहीं हो, क्योंकि लगातार जैसे अभी बारिश पड़ती रहेगी समझ लो एक दो दिन और, और उसमें पानी भरा ही भरा रहा पॉट के अंदर, तो वो अपने जो है उसके अंदर रूट रॉट कॉज कर सकता है जड़ों के अंदर। और दोस्तों जैसे अभी एक दो दिन और बारिश अगर लगातार होती रहे तो अपने को क्या करना है कि लगभग पंद्रह दिन तक अपने प्लांट्स को थोड़ा सा बारिश रुकने के बाद भी जो है अपने को क्रॉस एग्जामिन अच्छे से करना है। अगर कोई प्लांट के अंदर सडन चेंजेस आपको दिखाई दे रहे हैं कि उसकी लीफ फॉल हो रही है, लीव्स एकदम से झड़ रही हैं, काली हो रही हैं, या एकदम से जो क्यूडेक्स है उस पर कुछ श्रिंक के निशान है, तो तुरंत अपने को उस प्लांट को चेक करना है कि कहीं ज़्यादा बारिश और ज़्यादा अभी जो मॉइस्चर एनवायरनमेंट पे है उसकी वजह से उसके अंदर रूट रॉट तो नहीं है, तो उसको अच्छी तरह अपने को चेक करना है। इसके अलावा और क्या करना है दोस्तों, जब ये बारिश बंद हो जाएगी तो अपने को जब पहला पानी अपन देंगे या बाद में अपने को क्या करना है कि बारिश बंद होने के बाद में अपने को जैसे अब लगता है कि अब बारिश नहीं होगी तो एंटी फंगल मिला करके पौधों के अंदर अपने को देना है पानी, एंटी फंगल मिला करके भी देना है। और दूसरा अपने को क्या करना है, पौधों के अंदर एंटी फंगल मिला के देने के बाद में कि इनके ऊपर स्प्रे भी कर देना है। आपके पास जो भी हो, बॉटल हो या जैसा भी स्प्रे मशीन हो, उसके अंदर अपने को एंटी फंगल कार्बेंडाजिम मैनकोजेब डाल करके और वो एंटी फंगल सभी पौधों के ऊपर भी स्प्रे कर देना है, क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर ज़्यादा ह्यूमिडिटी रहेगी तो कई बार ब्रांच रॉट की भी पॉसिबिलिटी रहती है। इसके अलावा अपने को क्या करना है, अभी एक और बात ज़रूरी कि इसके अंदर जो भी डेड फ्लावर्स, डेड लीव्स जो भी अपने प्लांट के ऊपर अपने को दिखाई दें कि ये डेड फ्लावर चिपका हुआ है या ये डेड लीव चिपकी हुई है या ये पत्ती जो है मरने के बाद भी इसके ऊपर लगी हुई है पौधे पे, उसको तुरंत गति से अपने को रिमूव कर देना है, क्योंकि वो पत्ती उस पर चिपकी रहेगी पौधे पे तो वो क्या करेगा कि उसके में ब्रांच रॉट होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो दोस्तों अभी जो मौसम है ना, इसमें सबसे मोटी प्रॉब्लम जो है फंगस आने की है। तो अपने को अपने पौधों को अंदर जो है फंगस से काफ़ी बचाना है कि उसमें रूट रॉट नहीं हो, ब्रांच रॉट ना आ जाए, लीव्स जो है बहुत ज़्यादा मॉइस्चर रहने से लीव्स में भी कई बार रॉटिंग आ जाती है। तो अपन ये भी देख सकते हैं कि अपने प्लांट के अंदर जो है इस तरीके का कोई भी जो है डैमेज जो अगर होने की पॉसिबिलिटी अपने को हो रही है तो तुरंत अपने को अपने प्लांट्स को चेक करना है और उससे जो संबंधित ट्रीटमेंट है वो करना है। अब जैसे मैंने पहले वीडियो उसमें भी बताया था दो चार दिन पहले कि अपने को कौन से जो है पौधे बाहर नहीं रखने, कौन से adenium अपने को बाहर नहीं रखने। तो दोस्तों जिस भी adenium के ऊपर आपने कोई प्रोसेस किया है दो चार दिन के अंदर अंदर या हफ्ते भर के अंदर भी, उसको अपने को इस तरफ नहीं रखना है। जैसे अपन बोलें ग्राफ्टिंग करी हो या आपने रिपोर्टिंग किया हो या प्रूनिंग किया हो, इस तरीके का कोई भी अगर आपने प्रोसेस किया, जैसे आप देख सकते हैं जो उस तरफ मैंने साइड में उठा के वो रख दिए हैं, मेरे जो कुछ प्लांट्स में मैंने ग्राफ्टिंग करी थी तो उनको यहाँ से उठा करके मैंने उस तरफ उन पौधों को रख दिया है और उस तरफ रख दिया। साइड में रखना इसीलिए ज़रूरी होता है क्योंकि जो कट पार्ट है या डैमेज पार्ट है उसके ऊपर अगर पानी ज़्यादा देर तक पड़ता रहा तो उसके अंदर वो फंगस कॉज कर देगा।
तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही। कुछ मुझे लगा आप लोगों को मौसम इस तरीके का ही हो रखा है जिसमें आप लोगों के लिए कुछ जानकारियाँ जो हैं अपने adenium को सेव करने के लिए काफ़ी ज़रूरी थी, तो मैंने सोचा आप लोगों को वो मैं बता दूं कि कुछ आप प्रिकॉशंस इस टाइम पे ले सकते हैं। तो इन प्रिकॉशंस के साथ आप अपने अडेनियम्स को सेव कीजिए, अपने आप को भी सेफ रखिए, क्योंकि मौसम अभी काफ़ी ख़राब चल रहा है, आंधी तूफ़ान का भी थोड़ा सा अभी टाइम है ही। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।